हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target 95 plus में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश, ठीक है, जिसके लेखक कौन है? जैनेन्द्र कुमार, ठीक है, जो कक्षा बारहवीं की एग्जाम में हिंदी में काफ़ी बार पूछा गया है और यह काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। दोस्तों, ध्रुव यात्रा कहानी के सारांश को हमने काफ़ी आसान भाषा में बनाया है जो आपको आसानी से याद हो सके। तो चलिए बात करते हैं ध्रुव यात्रा कहानी के सारांश पर कि हम कैसे लिखते हैं। तो सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश, और इसमें कैसे लिखेंगे देखिए। ध्रुव यात्रा एक मनोवैज्ञानिक कहानी है, ठीक है। यह कहानी जैनेन्द्र कुमार की उत्कृष्ट कहानियों में से एक है, ठीक है। जैनेन्द्र कुमार ने कई कहानियां लिखी हैं, लेकिन सबसे उत्कृष्ट क्या है, मतलब ध्रुव यात्रा, ठीक है। इनका ध्रुव यात्रा कहानी का सारांश इस प्रकार है, ठीक है। आइए अब देखते हैं इनके सारांश को कैसे लिखते हैं हम। जब राजा रिपुदमन उत्तरी ध्रुव की यात्रा सफल कर लिए, तब यूरोप के नगरों में जहां जहां रुके वहां वहां उनका सम्मान होगा, ठीक है। जो राजा रिपुदमन है, तो मतलब <clears throat> जब वो उत्तरी ध्रुव की, ध्रुव की यात्रा जब सफल कर लिए, तब वह यूरोप के नगरों में मतलब जहाँ जहाँ रुके थे वहाँ वहाँ उनका सम्मान हुआ, ठीक है। अब आगे देखिए, इस खबर को सुनकर उनकी प्रेमिका उर्मिला प्रसन्न हो गई, ठीक है। जो राजा रिपुदमन थे उनकी एक प्रेमिका थी, उनका नाम था उर्मिला, जो मतलब इन सब खबरों को सुनकर बहुत ही प्रसन्न हो गई, ठीक है। फिर देखिए आगे, लौटते समय राजा रिपुदमन आचार्य मारुति से मिलने गए। वहां पर उन दोनों में काफी देर तक बातचीत हुई, ठीक है। मतलब जो उनके आचार्य थे, मतलब आचार्य जो थे वो मारुति उनका नाम था, उनसे जब मिलने गए तो वहाँ पर उन दोनों में काफ़ी देर तक बातचीत हुई, ठीक है। अब आगे देखिए, रिपुदमन विवाह को बंधन मानता है, ठीक है। जो मतलब रिपुदमन है वो विवाह को बंधन मानते हैं, किंतु प्रेम से इनकार नहीं करते हैं। मतलब वह विवाह को बंधन मानते हैं किंतु प्रेम को मतलब इन प्रेम से इनकार नहीं करते हैं। अब आगे देखिए, उर्मिला उसकी प्रेमिका और उसके बेटे की माँ है। मतलब जो उर्मिला थी उनकी प्रेमिका है और उसके बेटे की माँ है, ठीक है। यह बात उन दोनों के अलावा और कोई नहीं जानता था, ठीक है। क्योंकि मतलब राजा रिपुदमन जो थे वो उर्मिला से प्रेम करते थे और उन्हीं के मतलब संबंध से एक बच्चा मतलब बेटा हुआ था, ठीक है। वह बात मतलब उनके सिवा मतलब उर्मिला के और राजा रिपुदमन के अलावा कोई नहीं जानता था, ठीक है। अब आगे देखिए, रिपुदमन उर्मिला से कहता है कि वह अब पारिवारिक जीवन में शामिल होना चाहता है, ठीक है। मतलब जो राजा रिपुदमन मतलब होते हैं वो उर्मिला से कहते हैं कि मतलब अब मतलब हम पारिवारिक जीवन में शामिल होना चाहते हैं, परिवार को चलाना चाहते हैं, ठीक है। किंतु अब आगे देखिए क्या होता है, पर उर्मिला इनकार कर देती हैं, ठीक है, और कहती हैं पर अभी नहीं, क्योंकि अब आपको मतलब यहाँ आपको लिखा आपको अभी दक्षिणी ध्रुव पर विजय प्राप्त करना है, ठीक है।
वह कहती हैं कि अभी हम पारिवारिक जीवन में नहीं शामिल होंगे कि जब तक आप दक्षिणी ध्रुव पर विजय प्राप्त नहीं कर लेते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए, मारुति रिपुदमन को बताते हैं कि उर्मिला उसकी सगी पुत्री है, ठीक है। जो मतलब मारुति हैं, मतलब बताते हैं रिपुदमन को कि जो उर्मिला हैं उनकी क्या है, सगी पुत्री हैं, किसकी, मारुति की, ठीक है। इसे विवाह करके साथ रहना चाहिए। मतलब मारुति कहते हैं कि रिपुदमन को बताते हैं कि उर्मिला उसकी सगी पुत्री है और इसे विवाह करके साथ रहना चाहिए, ठीक है। किंतु उर्मिला किसी की बात नहीं मानती हैं, ठीक है। जो मतलब उर्मिला होती है वो किसी की बात नहीं मानती। अंततः रिपुदमन दक्षिणी ध्रुव जाने के लिए अमेरिका फोन पर बातें करते हैं, मतलब बातें की। किंतु तीसरे दिन उर्मिला ने अखबार में पढ़ा कि राजा रिपुदमन सवेरे खून में भरे पाए गए हैं, ठीक है। जब मतलब उर्मिला नहीं मानी तो जो रिपुदमन होते हैं वह दक्षिणी ध्रुव जाने के लिए अमेरिका पर फोन से बात मतलब करते हैं, ठीक है। किंतु तीसरे दिन उर्मिला ने जब अखबार पढ़ा तो उनको क्या मिला, राजा रिपुदमन मतलब खबर मिला कि राजा जो रिपुदमन थे उनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है। और कैसे हुई है, और गोली का मतलब जो गोली था का कनपटी के आर पार निशान था, मतलब जो गोली मतलब अपने हाथ से मतलब आत्महत्या कर लिए थे, ठीक है। और जो गोली थी उनकी कनपटी के आर पार का निशान था गोली से, ठीक है। अब आगे देखिए, निशान था। उन्होंने पत्र लिखा था, मतलब जहाँ मृत्यु मतलब मरे थे वहीं पर मतलब नीचे लगाए थे कि उन्होंने पत्र लिखा था कि मैं किसी के वचन को पूरा करने जा रहा था। मतलब जो उर्मिला थी उनको वचन दी थी कि मतलब जाइए पहले भी दक्षिणी ध्रुव की यात्रा मतलब पूरा करके आइए। तो उन्होंने इसी के लिए मतलब लिखा था पत्र में कि मैं किसी के वचन को पूरा करने जा रहा था, ठीक है। आगे देखिए, ध्रुव यात्रा पर भी नहीं बच पाता, मतलब वो सोचे थे कि वह ध्रुव यात्रा पर भी जाते हैं तो भी नहीं बच पाते हैं और अब भी नहीं बचूंगा। वो सोचते थे कि मतलब जब ध्रुव यात्रा पे जाऊंगा तब भी नहीं बचूंगा और उससे अच्छा है कि यहीं पर मर जाऊं। फिर आगे देखिए, <clears throat> भगवान मेरे प्रिय के अर्थ और मेरी आत्मा की रक्षा करें। मतलब उन्होंने ये भी लिखा था कि भगवान मेरे प्रिय के अर्थ और मेरी आत्मा की रक्षा करें, ठीक है। इस प्रकार लक्ष्य के प्रति उड़ान भरी कहानी का करुणांत हो जाता है, ठीक है। यही था आज की इस वीडियो में ध्रुव यात्रा की सारांश, जो काफ़ी इसको छांट छांट के बनाया गया है। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।